हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए कुछ इस टाइप की Photo editing करके बताऊंगा जो देखने में काफ़ी शानदार लग रही है। तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लेना, क्योंकि मैं जब भी न्यू वीडियो बनाऊं तो आप लोग मिस नहीं करना। तो आप वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Audio Jungle.
तो सबसे पहले हम लोग फ़ोटो रूम ओपन करेंगे। यो फ़ोटो रूम ओपन होने के बाद आपको स्टार्ट फ्रॉम फ़ोटो पे क्लिक करना है और अपना गैलरी में जो फ़ोटो को इरेज करना है background, उस पर क्लिक कर देना है। वो ऑटोमेटिक आपका background इरेज कर देगा। तो इरेज हो जाने के बाद आपको हल्का सा स्क्रॉल करके ट्रांसपेरेंट पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करके यहाँ से सेव डाउनलोड कर लेना है। ठीक है गाइस, अब बैक कर देना है। ठीक है, अब आपको अपने फ़ोन का पिक्स आर्ट एप्लीकेशन ओपन करना है। ये मोड एप्लीकेशन है। ठीक है, तो यहाँ से प्लस ओपन प्लस पे क्लिक करके एडिट ए फोटो पे क्लिक कर देना है। अब आपको ब्लैक background लेना है, तो background में जाके ब्लैक कलर को सिलेक्ट करके आप टूल में क्लिक करके क्रॉप पे जाना है और यहाँ से पोर्ट्रेट साइज का ले लेना है जो इंस्टाग्राम पे पोस्ट होता है। तो यहाँ से डन कर देंगे गाइस। अब हम लोगों को ऐड करना है कुछ PNG। तो PNG मैंने स्टार वाला बना रखा है, इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर telegram पे डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे लगाने के बाद गाइस इसको ऐसे यहाँ पे लगा देना है। फिर प्लस वाले आइकॉन पे जाके ऐड फोटो पे क्लिक करके आपने जिसका background इरेज किया था उसे यहाँ पे सिंपली यहाँ पे ऐसे लगा देना है। ठीक है गाइस, उसके बाद आपको फिर से प्लस आइकन पे जाके ऐड फोटो में जाके आपको ये सन वाला लाइट वाला इमोजी ले लेना है और मॉडल के और ये स्टार के पीछे देना है और इसे हल्का सा बड़ा कर देना है। ये देखो गाइस, अब इसको हल्का सा ओपेसिटी कम कर देना है और फिर से आपको स्टिकर वाले ऑप्शन पे जाके आपको यहाँ पे सर्च में शैडो लिखना है, S H A D O W S, shadows. Shadows लिख के आपको ये वाला ले लेना है गाइस। उसके बाद नीचे से लगा देना है। ये देखो गाइस कितना ऑसम लग रहा है आपका फोटो, बहुत ही मस्त लगेगा गाइस। आप लोग भी ट्राई करो और इसे यहाँ पे डन कर देना है और ड्रॉ टूल में जाके थ्री डॉट पे जाके सेव कर देना है। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा COMMENT करके जरूर बताना। Thank you so much.